गणेश नाईक ने मनपा आयुक्त से की मुलाकात, कोरोना समेत कई मुद्दों पर हुई चर्चा। ऐरोली विधायक गणेश नाईक ने नवी मुंबई के आयुक्त abhijitbangar से मुलाकात की। इस मुलाकात में उन्होंने आयुक्त के साथ कोरोना संक्रमण को रोकने के लिए मनपा के कार्यों पर चर्चा की। गणेश नाईक ने कहा कि निश्चित तौर पर कोरोना का ग्राफ नीचे जा रहा है, लेकिन अभी भी महामारी का संकट खत्म नहीं हुआ है, इसलिए कोई भी लापरवाही से पेश न आए। सरकार ने जो सावधानियां बरतने के लिए कहा है उनका पालन करे। उन्होंने कहा कि जिन बच्चों की पढ़ाई बाधित हो रही है उनके लिए मनपा समाज सेवकों के साथ मिलकर कदम उठाए ताकि उनका साल बर्बाद न हो सके। जो बच्चे 9वीं क्लास में हैं उन्हें 10वीं में समस्या न हो, जो 11वीं में हैं उन्हें 12वीं में समस्या न हो, इसलिए उन पर अभी से ध्यान दिया जाए।
जूनियर केजी से लेके जहाँ तक अपनी पढ़ाई अपन दे रहे 11-12 तक, ये सभी लोगों का जो एजुकेशन का बैकलॉग है, यानी जो पढ़ाई नहीं हुई वो पढ़ाई पूरी करने के लिए उसका सिलेबस के मुताबिक उसका पूरा दिमाग में उसके वो जो ज्ञान जाना चाहिए, इसके लिए ज़रूरत पड़े तो शाम को रात को जिस इलाके में जैसा पॉसिबल है पालक वर्ग, टीचर्स और वहाँ के सोशल वर्कर के माध्यम से वो बैकलॉग पूरा किया जाए। 9th class के लोगों को नहीं मिला तो उसका असर आने वाले 10वीं में गिरने वाला है। सद्भाग्य से नई मुंबई के एजुकेशन डिपार्टमेंट की अच्छी चर्चा पूरे राज्य में होती है। नई मुंबई का एजुकेशन डिपार्टमेंट सही ढंग से काम कर रहा है और ये प्रूव हुआ है। तो ये अपन यदि उस पर ध्यान न दे, बच्चे लोग यदि सही ज्ञान न पाए तो उनका क्लास जो नीचे आ जाएगा, अपना नाम खराब हो जाएगा। वो नाम न खराब होने के लिए थोड़ी मेहनत करने की ज़रूरत है, सतर्क रहने की ज़रूरत है और सतर्क रहने के लिए हमने उनको कहा है।
वहीं प्रदूषण का मुद्दा उठाते हुए गणेश नाईक ने कहा कि मनपा इंडस्ट्रियल क्षेत्र के आसपास रहने वाले लोगों के स्वास्थ्य को ध्यान में रखकर प्रदूषण रोकने के लिए कदम उठाए। महानगर पालिका MPCD के अधिकारियों से बात कर इस सिलसिले में आगे का काम करे। यदि वो लोग नहीं सुनते हैं तो आने वाले दिनों में हम कोंकण भवन में जाकर उन्हें निवेदन देंगे।
सानपाड़ा नोड इलाका, तुर्बा गांव, तुर्बा झोपड़पट्टी का इलाका, इंदिरा नगर, शिवाजी नगर, पावना गांव, मापा गांव, कोपरखैरना, बोनकोड़ा, कोपरी गांव, जू गांव, ये प्रभावित हो रहा है पोल्यूशन से। एयर पोल्यूशन भी है और वाटर पोल्यूशन भी है। तो उसके लिए माननीय आयुक्तों को हमने बोला है कि आप लोग MPCB के अधिकारी वर्ग से मीटिंग करें और उसमें से कोई नहीं निकलता कोई रिजल्ट तो आने वाले सप्ताह में हम लोग यहाँ से कोकण भवन में MPCB के ऑफिस में जाने वाले हैं, हम सब पूरे लोग जाने वाले हैं।
Special desk, TV1 India.
Latest update और खबरों के लिए tv1 india को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत भूलें।